आज के समय में ऐसा कोई व्यक्ति नहीं होगा जिसके जीवन में कढ़नाईय और परिशानय ना हो जिसके कारण व्यक्ति अधिक चिंता करने लगता है और इसी चिंता में उसको स्वास्थे बिगड़ जाता है और अंत में व्यक्ति इस संसार को छोड़ कर चला जाता है इसलि चिंता से छिपकारा पाने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप चिंता को ही भूल जाएं और हर समय हस्ते रहें अगर आप भी इस समस्य से गुजर रहें हैं तो आज के इस वीडियो में हम आपके चिंता दूर करने में मदद करेंगे और आपको कुछ ऐसे पहतरीन उपाय बताएंगे जिससे आप चिंता करना भूल जाएंगे और आपके जीवन में केवल खुस्यां ही रहेंगी लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले अगर आपको हमारे यह वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिपेशन बेल को आल पर जरू सेट करें तो चली वीडियो को सुरू करते हैं अगर आप बहुत अधिक चिंतित रहते हैं तो जादर से जादर समय बच्चों के साथ बिताएं क्योंकि जब हम बच्चों के साथ होते हैं तो हम भी उनकी तरह बच्चे बन जाते हैं और बच्चे किसी भी बात की चिंता नहीं करते वह अपना बच्चपन जीते हैं इसीने जब भी आपको चिंता हो तो बच्चों के साथ समय बिताएं युकि जब आप उनके साथ समय बिताएंगे तो आप भी उनके तरह बच्चे बन जाएंगे और आप अपने सारे दुप और परिसानिय भूल जाएंगे टिक्स नमबर टू खुसमिजा लोगों के साथ रहें सबी लोगों के साथ रहें, अकेले रहना छोड़ दें साथ रहना चाहिए जो आपको हसाने की कोशिस करते हैं और आपको खुश रखना चाहते हैं क्यूंकि जब आप खुशो loyalty लोगchemistry साथ होंगे तो आप उनके सकारत्मक प्रिसारों और सकारत्मक प्रभाव से प्रभावित नाकि आप अगर आप उन चीजों पर ध्यान देंगे जो आप कुछ दुखी करती हैं तो आप और ज्यादा डिफ्रेशन में चले जाएंगे और एक समय ऐसा आएगा जब आपकी सेहत भी खराब हो जाएगी इसलिए हमेसा सकारत्मक सोचें और अगर आपके साथ कभी भी ऐसी कोई कर देना चाहिए टिप्स नमर 4 पसंदिता गाने सुनिए यदि आप अकेले हैं और आपके साथ कोई बात करने वाला नहीं है ऐसे में आप मूविस देखिए या फिर सोंग सुनिए ऐसे सोंग सुने जो आपको कुछी दे ना कि वो जो आपको दुख दर्द दे ऐसा करने से आपका माइंड फ्रेस रहेगा और आपके मन में बहे विचार नहीं आएगा जिससे आप चिंदित रहते हैं इसलिए जब भी आप अकेले पन महसुस करें और आपके पास कोई ना रहे तो आप मूविस देख सकते हैं सोंग सुन सकते हैं या फिर बुक्स पढ़ सकते हैं ब में इन सब बातों के बारे में कभी नहीं सोचना चाहिए हम जो काम कर रहे हैं उसे पूरे मन से करना चाहिए क्योंकि अगर हम भविष्य या अपने अतीत के बारे में सोचेंगे तो हम जो काम कर रहे हैं वह भी नहीं कर पाएंगे और ना ही बरतमान को अच्छे से जी यदि हमारा मस्तिक्स केवल सकरत्मक बिचारों को ही सोचता है तो हम चिंता मुक्त रहेंगे इसलिए जब भी आप समस्यों से चिंतित हो तो एक आंत बातापरण में चले जाएं योग करें और अपने बिचारों में केवल सकरत्मक बिचारों को लाएं और नकरत्मक बिचारो को भूल जाएं आप केबल उन चीजों पर ध्यान दें जो आपको खुशी देती हों तो दोस्तो आज की वीडियो में हमने आपको कुछ ऐसे बहतरीन चिंता मुक्त उपाय बताए जिनने आप अपनी डोजमर्रा की जिंदगी में इस्तिमाल कर सकते हैं और तनाव मुक्त हो सक अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आता है तो हमारे वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमेरे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिवेशन बेल को आल पर चरू सट करें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अपना खयार लग झाल झाल